कौवा चला हंस की चाल, सोलन नगर निगम भी नगर परिषद की राह पर चल पड़ी है। नगर परिषद में अक्सर टाइलों पर टाइलें लगने के मामले सामने आते रहे। अब नगर निगम में भी इसी तरह का नया मामला प्रकाश में आया है। वार्ड नंबर सात के हरि मंदिर को जाने वाले रास्ते में ऐसा ही देखने को मिल रहा है। रास्ते में पहले ही टाइलें लगी हुई है, लेकिन निगम ने इन्हीं टाइलों के ऊपर लाखों रुपए की लागत से टाइलें लगाना शुरू कर दी है। यदि पेवरेस बिछाई जाती तब भी बात समझ में आती थी, लेकिन नगर निगम द्वारा वहां पर उसी तरह की टाइलें लगाई जा रही है जो कुछ समय पहले भी वहां पर लगाई गई थी और सरकारी धन के दुरुपयोग का बड़ा मामला बन गया है। कायदा तो कहता है कि टाइलें लगाने से पहले गटका बिछाया जाता है, ग्रेडिंग की जाती थी, लेकिन यहाँ ऐसा हो रहा है टाइलों पर टाइलें लगाकर अपनी इतिश्री की जा रही है। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर टाइलें ही लगाई जा रही है, बल्कि ठेकेदारों को कथित रूप से लाभ पहुँचाने के लिए वहाँ एक दीवार को पहले गिराया गया और फिर वहीं पर बनवाया गया। इससे निगम की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े हो गए हैं। वहीं जब इस बारे नगर निगम कमिश्नर जफर इकबाल से दूरभाष पर बात की गई तो उन्होंने कहा कि मामले में जांच की जाएगी व दोषी पाए जाने पर नियमानुसार कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।